और वहीं भारत इस वक्त एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है। कोरोना वायरस बेकाबू है और हर दिन ढाई लाख से ज्यादा नए मामले सामने आ रहे हैं और रोजाना मौत का आंकड़ा भी चार हजार को पार कर चुका है। साथ ही आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में दो लाख सत्तावन हजार दो सौ निन्यानवे नए कोरोना केसेस सामने आए हैं और चार हजार एक सौ चौरानवे कोरोना संक्रमितों की जान चली गई है। वहीं आपको बता दें, तीन लाख सत्तावन हजार छह सौ साठ लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, लेकिन स्थिति काफी चिंताजनक बनी हुई है। खासतौर पर ग्रामीण इलाकों से लगातार कोरोना संक्रमण के ताजा मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और इसी के साथ ही जो मृत्यु दर है वो बढ़ रहा है। और देश भर में ब्लैक फंगस के बढ़ते मामलों को देखते हुए पिछले दिनों केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों को पत्र लिखकर इसे महामारी घोषित करने की मांग की थी, जिसके बाद से ही राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश सरकार ने इसे महामारी घोषित कर दिया है। इन राज्यों में ब्लैक फंगस के मरीज तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। कोविड से ठीक हुए मरीज फिर से इस बीमारी को लेकर अस्पताल में भर्ती हो रहे हैं। इस खतरनाक इन्फेक्शन से देश में अब तक 100 से अधिक मरीजों की मौत हो चुकी है, जबकि महाराष्ट्र और राजस्थान में ब्लैक फंगस के सबसे ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं, जिसमें महाराष्ट्र में सबसे अधिक 90 लोगों ने दम तोड़ दिया। वहीं हरियाणा में 14 की जान चली गई। हालाँकि म्यूकोरमाइकोसिस यानी ब्लैक फंगस की दवा बाजार में उपलब्ध हो गई है। फार्मा कंपनी एमएसएन ने ब्लैक फंगस की दवा पोसाकोनाजोल को बाजार में उतारा है। साथ ही दवा आने से मरीजों को राहत मिलेगी और ये जो है, साथ ही आपको बता दें, हालाँकि दवा मार्केट में सभी जगह उपलब्ध नहीं है, लेकिन कंपनी जल्द ही देश भर में ये दवाई सप्लाई करने की बात कह रही है। सप्लाई को बढ़ाए जाने की बात की जा रही है। और वहीं कोरोना संक्रमण के बीच ब्लैक फंगस विकराल रूप धारण करता हुआ नजर आ रहा है। देश के बड़े हिस्सों में ये तेजी के साथ पैर पसार रहा है और रोजाना सैकड़ों लोग इसके शिकार हो रहे हैं। तो वहीं कई राज्यों ने इस बीमारी को महामारी घोषित कर दिया है और अब मध्य प्रदेश सरकार ने भी इसे महामारी घोषित कर दिया है। आपको बता दें, हाल ही में केंद्र की तरफ से राज्यों से इस बीमारी को, इस इन्फेक्शन को महामारी घोषित करने के लिए कहा गया था और इसी कड़ी में इससे पहले महाराष्ट्र में और राजस्थान में इसे महामारी घोषित कर दिया गया है और अब इसी कड़ी में आपको बता दें, यहाँ पर भी इसे महामारी घोषित कर दिया गया है। सरकार इस बीमारी के मरीजों और मृतकों का इलाज कोरोना की तरह ही रिकॉर्ड रखेगी। और बता दें, मध्य प्रदेश में इन्फेक्शन तेजी के साथ फैल रहा है और राज्य में अभी तक 10 लोगों की ब्लैक फंगस की वजह से मौत हो चुकी है और वहीं कई मरीज अभी भी इस बीमारी से जंग लड़ रहे हैं। ब्लैक फंगस से सबसे ज्यादा वो मरीज हैं जो हाल ही में कोरोना से ठीक होकर घर लौटे हैं, लेकिन फिर से उन्हें अस्पताल जाना पड़ रहा है। और इसी के साथ फिलहाल के लिए खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News.